हेलो दोस्तों, exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। RO ARO 2023 की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस चैनल से जुड़ करके अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं, अपनी तैयारी और बेहतर कर सकते हैं। दोपहर एक बजे के साथ साथ रात को नौ बजे जो सीरीज़ चल रही है, इसमें आपके सब्जेक्ट जो कि हिंदी के साथ साथ जीएस का पेपर है वो कंप्लीट हो रहे हैं और साथ में previous year question कराए जा रहे हैं। बट अभी हम लोग एक नया टारगेट लेने वाले हैं। आज से जो आपकी प्रिपरेशन होगी उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, Day Wise सीरीज़ शुरू करेंगे, जिसमें आपको डेली क्लासेस लेनी है। इसमें आपके जो previous year question हैं उन पर बेस्ड एनालिसिस पर आपके टॉपिक प्रिपेयर किए गए हैं। उसके साथ साथ आपके जो अपकमिंग क्वेश्चंस हैं एग्ज़ाम में, अब जो पेपर आने वाला है उसमें कैसे एग्ज़ाम्स हो सकते हैं उन पर फोकस करते हुए मैं ये सीरीज़ चला रही हूँ। तो आपको डेली ये सीरीज़ मिस नहीं करनी है, डेली के टॉपिक्स आपको मेरे साथ कंप्लीट करने हैं और जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रही हूँ वो मेरे साथ फॉलो करते हुए चलना है। आपका एग्ज़ाम बहुत ही बेहतर होने वाला है, आप अपनी कट ऑफ ईजिली क्लियर कर पाएंगे। तो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं सीरीज़ में, आज हमारा फर्स्ट डे है और इसमें हम लोग पढ़ेंगे सीमावर्ती देश, जो कि भारत के सीमावर्ती देश हैं। अब इसके लिए आपको मैप के साथ साथ प्रिपेयर करना पड़ेगा। कैसे करना है वो मैं समझाती हूँ। अब देखिए, भारत के पड़ोसी देशी देश अगर मैं पूछूँ तो आप कुछ ना कुछ नाम ज़रूर बताएंगे। जैसे आपको Pakistan याद है, Bangladesh याद है, चीन याद है, किंतु ऐसे आपको उत्तर नहीं देना है। आपको पता होना चाहिए कि कितने स्थलीय सीमा से सीमा साझा कर रहे हैं, स्थलीय सीमा पर कितने भारत के पड़ोसी देश हैं, उसके साथ साथ कितने पड़ोसी देश हैं जो जलीय सीमा साझा कर रहे हैं। अर्थात कंप्लीट नॉलेज होना इसके बारे में ज़रूरी है, तभी आप एक सही और सटीक उत्तर दे पाएंगे। फिर आप बता पाएंगे कि किससे सबसे ज़्यादा सीमा साझा कर रहा है, किससे सबसे कम सीमा साझा कर रहा है, इस तरीके से। अब देखिए, जैसे कि आप अपने घर के पास रह रहे हो, आपके आसपास में पड़ोसी आपके रह रहे हैं आपके घर के पास, तो आप ऐसे बता दोगे ये भी रहते वो भी रहते हैं, मतलब आप ऐसे गेस करके बता सकते हो। लेकिन एग्जैक्टली अगर आपसे पूछा जाए कि कितनी फैमिली है जो आपके घर के राइट साइड में रह रहे हैं, कितने लेफ्ट साइड में रह रहे हैं, कौन से फ्रंट साइड पे है, कौन बैक साइड पे है, कौन आपके घर से कितनी दूरी पर है, ऐसे आपको नॉलेज होनी चाहिए, है ना। ऐसे इन्फॉर्मेशन आप देते हो अपने लोकेशन की। ठीक इसी तरह हमें India को भी जानना है। कैसे जानना है, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया कि क्या है कि 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब उसके बाद नेचर ने भी उसको डिवाइड कर रखा है, कुछ भाग में मरुस्थल हो गए, कुछ वहाँ पर देखा मरुस्थल वाला भाग भी है, डेजर्ट वाला एरिया है, थार वाला जो हमने पढ़ा था। उसके साथ साथ हमने माउंटेन पढ़ा हुआ है, प्लेन्स पढ़े हुए हैं, प्लेट्यूज पढ़े हुए हैं। तो ये नेचर ने डिवाइड किया है। इसी तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन है जिनसे प्रश्न बनते हैं और इन्हीं को रिलेट करते हुए हम क्या करेंगे, इस टॉपिक को तैयार करेंगे। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि कुल 9 पड़ोसी देश हैं, देश हैं, 9 देश हैं, लेकिन इसमें जिससे जो 7 देश हैं वो स्थल सीमा साझा करते हैं और 2 कौन से हैं जो समुद्री सीमा साझा करते हैं। देखिए, भारत की जब हम बात कर रहे हैं तो मैंने बताया था जो ऊपर का पोर्शन है भारत का ऐसे, ठीक है, ये वाला। और इसके साथ साथ ये ऐसे मैं एक आइडिया दे रही हूँ, तो ये स्थल सीमा साझा करता है। बाकी आप नीचे देखेंगे ये वाला भाग प्रायद्वीपीय भाग, ये जलीय सीमा साझा करता है। इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आपको याद रखना है टोटल कितने हैं, नौ देश हैं, ठीक है। उसमें से सात स्थलीय सीमा साझा करेंगे और दो समुद्री सीमा। क्लियर हुआ? अब दिशाओं में याद रखिए, सबसे पहले आपको मैंने दिशा बता रखी है ना, ये हो गई उत्तर, नीचे है दक्षिण, फिर उसके बाद है ये है पूर्व और ये है पश्चिम, याद रहेगा। अब इसी के हिसाब से देखते हैं। सबसे पहले उत्तर पश्चिम में Pakistan और Afganistan है। उत्तर पश्चिम में मतलब ये वाला भाग, तो इधर क्या हो गया, Pakistan और Afganistan. दूसरा उत्तर में चीन, Nepal और Bhutan है। कौन-कौन है उत्तर में? चीन, Nepal और Bhutan, ये याद रखने हैं। तीन ये हो गए, काउंट करते चलिए, दो और दो के साथ ही तीन, पाँच हो गए। पूर्व में कौन-कौन है? Bangladesh है और Myanmar है। त्रिपुरा क्या है, तीन तरफ से Bangladesh से घिरा हुआ है, ठीक है। फिर ये जो Sri lanka और Maldive है ना, ये समुद्री सीमा साझा करते हैं। अब मैं आपको पहले मैप पे दिखाऊंगी, फिर आपको समझाऊंगी। अब इस मैप के जरिए से समझिए। सबसे पहले मैंने क्या बोला आपसे कि उत्तर पश्चिम में Pakistan और Afganistan हो गए दोनों, ठीक है। इसके बाद देखिए, अब मैंने उत्तर में बात की है, सबसे पहले चीन, ये उत्तर में हो गया, उसके साथ Nepal और Bhutan दोनों हो गए उत्तर में। पूर्व में देखिए, ये रहा Bangladesh और ये रहा Myanmar, हो गया कंप्लीट। इस तरीके से आपको याद रखना है। तो काउंटिंग कर लें, वन टू थ्री फोर है ना, फाइव सिक्स सेवन, सेवन क्या हो गए, स्थलीय सीमा साझा करते हैं। क्लियर। अब इसके बाद दो जलीय सीमा साझा करते हैं, कौन-कौन से, इनको देखिए, ये रहा आपका, ठीक है, नीचे आ जाइए Sri lanka और ये रहा Maldive, ये दोनों हो गए। टोटल कितने हो गए, नाइन हो गए। इन्हीं को हमें पढ़ना है। सारे पहले एक एक करके पड़ोसी देश देखेंगे। इसके साथ साथ भारत के साथ इस सीमा की कितनी लंबाई है, इनकी राजभाषा क्या है, मुद्रा क्या है और इनकी राजधानी भी साथ में मैं याद कराऊंगी। और सीमावर्ती राज्य कौन से हैं, प्रश्न बनता है यहीं से। यही तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपका, क्या कि आपको दे दिया जाएगा कि कौन सा राज्य Bangladesh से सीमा साझा नहीं करता है। अब आपको पता होना चाहिए ना कि कौन-कौन से सीमा साझा करते हैं, तभी तो इस उत्तर का, इसका प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। ऐसे ही प्रश्नों के लिए तैयार रहना है आपको और इन्हीं टॉपिक्स को इसीलिए हम लोग कवर कर रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Afganistan से, है ना। Afganistan, अब इसका सीमावर्ती राज्य याद करिए लद्दाख है, पीओके। अभी मैप पे भी मैं क्लियर कर दूंगी आपको। भारत के साथ इसकी सीमा की लंबाई कितनी है, 106 है। इसकी राजभाषा याद करिए दारी और पश्तो है। मुद्रा अफगान या अफगानी है, अफगान अफगानी है और राजधानी है काबुल। तो Afganistan से सिर्फ एक कौन सा है यूटी, मतलब केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, जो इससे सीमा साझा करता है। आपको ये भी याद रखना है कौन सी यूनियन टेरिटरी या केंद्र शासित प्रदेश कर रहे हैं और कितने राज्य सीमा साझा कर रहे हैं, है ना। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए चलना है। अब बात करते हैं Bangladesh. Bangladesh से सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है भारत और सबसे कम Afganistan से। तो दोनों याद रखिए, सबसे ज़्यादा Bangladesh, सबसे कम Afganistan. कैसे? चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की जो सीमा है वो Bangladesh से साझा करता है और बांग्ला में जो इसकी राजभाषा है वो है बंगाली। मुद्रा क्या है? बांग्लादेशी टका चलता है यहाँ पर। इसकी राजधानी ढाका है। राजधानी भी याद रखनी है, प्रश्न इससे भी आते हैं। अब Bangladesh से कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो सीमा साझा करते हैं? सबसे पहले देखिए यहाँ पर पांच राज्य हैं, पश्चिम बंगाल है, असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है और मिजोरम। और याद रखिए जो त्रिपुरा है, नाम से ही त्रिपुरा त्रि जुड़ा हुआ है, तीन तरफ से Bangladesh से घिरा हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। तो Bangladesh में पांच राज्य, कोई यूनियन टेरिटरी नहीं है, सिर्फ पांच राज्य हैं जो इससे सीमा साझा कर रहे हैं। पहला है पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। जो मेरे साथ याद कर सकते हैं याद करेंगे। आप अपने सामने मैप जरूर खोल के रखिए, ठीक है। India का मैप रखिए सामने और देखते चलिए एक एक राज्य। मैं अभी मैप में दिखाऊंगी, एक साथ पॉसिबल नहीं आपको मैप भी दिखा रही हूँ और मैं ऐसे बताते भी चलूँ, तो अभी मैप पे भी देखिएगा। Bangladesh हो गया। अब बात करते हैं Bhutan की। Bhutan में चार राज्य हैं इससे सीमा साझा करते, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश, है ना। अब इसकी सीमा देखिए भारत से कितनी है, छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। यहाँ की राजभाषा है जोंगखा। भूटानी नेगुल्ट्रम चलता है यहाँ पर और इसकी राजधानी है थिम्पू। Bhutan याद हो गया। अब बात करते हैं चीन। चीन सेकंड ऐसा देश है जिससे सबसे ज़्यादा सीमा साझा की जाती है। पहला Bangladesh है, दूसरा चीन है, ठीक है। तो चीन के साथ आपको याद रखना चार राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। लेकिन आपको इसके साथ एक केंद्र शासित प्रदेश भी याद रखना है जो कि है लद्दाख। तो ये सेपरेट आपको पोर्शन याद रखने हैं, इसमें आप कश्मीर और लद्दाख याद रखेंगे। तो ये जो लद्दाख है ना, ये सीमा साझा कर रहा है किससे? चीन से। और जम्मू वाला यहाँ पे ना कर दीजिएगा, कौन रहेगा? सिर्फ लद्दाख रहेगा, ये याद रखिए। तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर ये सीमा साझा कर रहा है भारत के साथ चीन। इसकी भाषा है मंदारिन, ठीक है। यहाँ पर मुद्रा याद रखिए, रनमिनबी है और युआन दोनों ही है। बीजिंग यहाँ की राजधानी है, ठीक है। तो चीन के साथ क्या याद रखना है? चार राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड सबसे पहले, ठीक है। फिर बीच में देखेंगे Nepal है, उसके बाद में जब आगे बढ़ेंगे तो सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश भी यहाँ पर सीमा साझा कर रहे हैं। साथ में आपको एक यूटी याद रखनी है, लद्दाख। Myanmar में याद रखिए यहाँ भी चार राज्य हैं, कौन-कौन से? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ठीक है। अब ये अपनी सीमा साझा कर रहा है एक हज़ार छः सौ माफ़ कीजिएगा, एक हज़ार छः सौ तैंतालीस किलोमीटर और इसकी जो राजभाषा बर्मी है, मुद्रा बर्मी क्यात है और राजधानी नेपाइताव है। Nepal याद रखिए, Nepal भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पाँच राज्य हैं कौन कौन से? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम याद रखना है। सीमा कितनी है? सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर और यहाँ की राजभाषा है नेपाली, नेपाली रुपया चलता है और काठमांडू इसकी राजधानी है। अब देखिए Pakistan, Pakistan से तीन राज्य हैं, कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान और पंजाब। दो यूटीज़ हैं, जम्मू और लद्दाख दोनों ही इससे क्या कर रहे हैं? सीमा साझा कर रहे हैं। तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर इसकी सीमा है जो कि स्थलीय सीमा साझा कर रहा है भारत के साथ और उर्दू राजभाषा है, पाकिस्तानी रुपया चलता है, इस्लामाबाद इसकी राजधानी है। फिर बात करते हैं, देखिए समुद्री जो सीमा साझा कर रहे हैं, जलीय सीमा वाले मैं अभी बाद में समझाऊंगी, सबसे पहले मैं आपको स्थलीय सीमा पे map में दिखाऊंगी। तो ये जो हमने सात पढ़े हैं, इसमें आपको सीरियल में क्या क्या याद रखना है। सबसे पहले किससे सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है, वो हो गया Bangladesh, ठीक है। उसके बाद कौन सा है? चीन है, ठीक है। फिर उसके बाद है Pakistan, चौथे नंबर पर, ठीक है, हो जाएगा Nepal, ठीक है। अब इसके बाद याद रखिए फिर है Bangladesh पाँचवें नंबर पर, ठीक है, छठे नंबर पर Bhutan और सातवें नंबर पर Afganistan. तो ये सीरियल कैसा है, ये सीमा के अकॉर्डिंग मैंने बताया है सीरियल कि सबसे ज़्यादा सीमा साझा करेगा Bangladesh, फिर चीन, फिर आपको Pakistan याद रखना है, Nepal, Myanmar, Bhutan और Afganistan. रटा होना चाहिए ये, कोई नहीं भूलेगा। इसी तरह आप सीरियल में लिख लीजिए और टेबल बना लीजिए अगर किसी को दिक्कत है। फिर आपको इसके साथ सीमा एक बार देख लीजिए कितनी कितनी सीमा, पूछता नहीं है लेकिन याद रखिए, आप प्रिपेयर रहिए क्योंकि पेपर में अब pattern देखिए चेंज हो रहा है धीरे धीरे, तो आपको सिंपल से क्वेश्चन नहीं याद होंगे तो भी फिर प्रॉब्लम है। जब सामने है तो आप उसको प्रिपेयर करिए। राजभाषा, मुद्रा, मुद्रा और राजधानी आपको सभी देशों की याद होनी चाहिए, तो ये कंपलसरी है, हर बार प्रश्न आता है, ये भी प्रिपेयर करिए, ठीक है। तो ये टॉपिक हमने कंप्लीट किया। अब मैं आपको map में दिखा रही हूँ, वो मेरे साथ तैयार कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको दिखाते हैं Bangladesh. Bangladesh में याद करिए ये वाला है ना, Bangladesh में अगर हम सीमा देखते हैं किसकी किसकी, सबसे पहले ये देखिए पश्चिम बंगाल से दिख रही है ना सीमा, पश्चिम बंगाल से दिखी। इसके बाद अब ये ऊपर आइए, सिक्किम हो गया, सिक्किम के बाद देखिए असम यहाँ पर और यहाँ पर दो जगह सीमा साझा कर रहा है, उसके साथ मेघालय है और ये रहा त्रिपुरा, तीन तरफ से घिरा हुआ है। Map आप सही से देखेंगे तो आपको दिखेगा। आपको करना क्या है, map सामने रख लीजिए तो ईजिली याद होगा। यहाँ पर मैं इस तरह से आपको दिखा रही हूँ। असम के बाद ये Bangladesh के बाद अब आपको किसको देखना है, Myanmar भी देख लीजिए इसी पास में, ये रहा अरुणाचल प्रदेश, इससे सीमा साझा कर रहा है, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर और मिजोरम, चारों याद हो गए ना, ये है। अब इसमें त्रिपुरा नहीं करता है, ये याद कर लीजिए, त्रिपुरा नहीं करता है। बाद में पता चला आप लोग बोल रहे हैं कि त्रिपुरा भी करता है और आपको ऑप्शन में दे दिया, गलत कर दिया। Map अच्छे से देखिए। Nepal से देखिए उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे बिहार के बाद ये पश्चिम बंगाल भी है और फिर सिक्किम है। इतने इससे सीमा साझा कर रहे हैं। Map में सही से देखिए दिखेगा।
ये हो गया। अब इसके बाद चीन से देखिए रहा लद्दाख, एक यूनियन टेरिटरी, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इसके साथ साथ यहाँ पर देखिए सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। Pakistan से देखिए गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब है, जम्मू कश्मीर है और उसके साथ साथ लद्दाख है। हो गए। Afganistan से सिर्फ सिर्फ लद्दाख है। यहाँ पर देखिए छोटी सी सीमा है यहाँ पर Afganistan से। कंप्लीट हुआ ना? क्या रह गया? Bhutan रह गया अभी देखने को। Bhutan पे देखिए, Bhutan में ये रहा सिक्किम, ठीक है, पश्चिम बंगाल होगा, उसके साथ साथ याद कीजिए असम और अरुणाचल प्रदेश। अब यहाँ पर प्रश्न कैसे आएंगे, कौन सा है जो नहीं सीमा साझा करता है? अब आपको मान लीजिए यहाँ पर मेघालय दे दिया, मेघालय पता कैसे होगा जब आपने map में देखा ही नहीं, आपने रटा है। तो रटने से बेहतर है समझिए, map में देख करके समझिए, भूलेंगे नहीं। मैं आपको इसी तरह पढ़ा रही हूँ कि आप भूलें नहीं, map जरूर देखते चलिए। ज्योग्राफी कैसे पढ़ना, map से ही याद होगी। तो ये मैंने आपको दिखा दिए जो कि आप भारत के पड़ोसी देश हैं, स्थलीय सीमा साझा कर रहे हैं। लेकिन अब बात करते हैं जलीय सीमा साझा जो करते हैं, तो ये रहा Sri lanka, ठीक है, और ये रहा Maldive. इन दोनों के बारे में अब हमें पढ़ना है। चलिए देखिए Sri lanka के बारे में, ये मन्नार की खाड़ी द्वारा भारत से अलग होता है, ठीक है। यहीं पर है पाक जल संधि। अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे पाक जल संधि के बारे में कहाँ पर स्थित है, किसको किसको अलग करता है और किसको जोड़ने का कार्य करता है। ये समुद्री सीमा से है और इसका आप लोग देखेंगे सिंगली और तमिल यहाँ पर बोली जाती है, यहाँ की राजभाषा जो है। श्रीलंकाई रुपया चलता है और इसकी राजधानी याद रखिए जो विधायी राजधानी है श्री जयवर्धनपुरा कोट्टे है और कोलंबो जो है इसकी ये कार्यकारी राजधानी है। दोनों राजधानी याद कर लीजिए। Maldive लक्षद्वीप के नीचे हिंद महासागर का दक्षिण पश्चिम भाग है Maldive, ये भी समुद्री सीमा साझा करता है। दिवेही यहाँ की राजभाषा है। मालदीवियाई रुपया चलता है और माले राजधानी है। पूछा भी जा चुका है माले किसकी राजधानी है, इस तरीके से याद करिए। अब देखिए जो मैकमोहन रेखा है वो भारत और चीन के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। डूरंड रेखा Pakistan और Afganistan के बीच है, तो डूरंड रेखा और ये चीन में बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, देख लीजिए कहाँ की है। रेडक्लिफ रेखा भारत और Pakistan के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। तीनों रेखाएं बिल्कुल रटी होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो ये हो गए आपके भारत के जो पड़ोसी देश हैं। मैंने एक एक करके आपको समझाया है और इनको map पर भी दिखाया है। तो आपको क्या करना है आज, आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, आप अपना India का map उठाइए। सबसे पहले उसमें सारे अट्ठाईस राज्य आपको देखने हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश देखने हैं। इससे पिछली क्लासेस में जो मैंने इंट्रोडक्शन कराया है India का, वो map के थ्रू कंप्लीट कीजिए। और आज का जो टॉपिक है ये इतना आपको तैयार करके रखना है। अगली जो सीरीज़ आएगी उसमें हम लोग अगला टॉपिक कवर करने वाले हैं। आगे डे वाइज सीरीज़ में कल सेकंड क्लास होने वाली, आज इस क्लास को आपको पूरा कंप्लीट करके रखना है। वीडियो को लाइक करना मत भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए, क्योंकि ये क्लास सिर्फ RO ARO के लिए ही नहीं, UP PCS का एग्ज़ाम दे रहे हैं, APS का एग्ज़ाम दे रहे हैं, कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उसमें जीएस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है।
तो इसको आप क्या करें, बार बार रिवाइज़ करके वीडियो देखते रहेंगे, आपको प्रिपेयर हो जाएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए जिससे आपको अदर वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।